हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी के लिए परमपिता परमात्मा से प्रार्थना करती हूँ कि परमात्मा आप सभी की सारी मनोकामनाएँ पूरी करे और आप सभी के घरों में खुशियाँ ही खुशियाँ आए। और अब मैं रात का खाना बनाने की तैयारी कर रही हूँ क्योंकि आज का ब्लॉग्स मैंने सुबह से नहीं, शाम के टाइम से शुरू किया है। तो मैंने गैस पर दूध बॉईल करने के लिए रख दिया है। दूध बॉईल होगा तब तक मैं चटनी बना लेती हूँ क्योंकि आज रात के खाने में दाल या सब्ज़ी नहीं बना रही हूँ। आज रात के खाने में बनाऊँगी टमाटर, हरा धनिया, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, इन चीज़ों की मैं चटनी बनाऊँगी। और ये चटपटी चटनी खाने में सच में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और अगर बाई चांस टमाटर कम खट्टे हों तो इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल सकते हैं, जिससे इस चटनी का स्वाद और भी बढ़ जाता है। लेकिन मेरे जो टमाटर हैं ये देसी हैं, काफ़ी खट्टे वाले हैं, तो इसमें नींबू का रस डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अभी मैंने जो है मिक्सी के जार में सब चीज़ें डाल दी हैं, क्योंकि चटनी मैं मिक्सी में ही पीस लूँगी। कुंडी और सोटे में बनाऊँगी तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा और धनिया इतना अच्छे से पीस भी नहीं पाएगा। मिक्सी में बनाऊँगी तो बहुत अच्छा पिस जाएगा। तो अभी इसको पीस के रख देती हूँ और आज मैं गाजर का हलवा भी बनाऊँगी। उसके लिए मैंने गाजर छील के और धो के रखी हुई हैं कि पहले रोटी बनाने की तैयारी कर लेती हूँ, फिर गाजर का हलवा बनाने की तैयारी करूँगी, क्योंकि इसको बनाने में काफ़ी टाइम लगेगा। और चटनी मेरी बन गई है तो इसको मैं एक कटोरी में निकाल देती हूँ। और अभी मुझे बर्तन साफ़ करने हैं क्योंकि चाय के, दूध के काफ़ी सारे बर्तन हो गए हैं जो मैं अभी पहले साफ़ कर देती हूँ, बाद में आटा लगा के रोटी बनाने की तैयारी करूँगी। नहीं तो फिर रोटी बनाने के बाद तो इतने सारे बर्तन हो जाएंगे कि एक साथ साफ़ करने में भी दिक्कत होती है। तो अभी बर्तन साफ़ कर लेती हूँ, फिर आटा लगाऊंगी और साथ के साथ आप सभी को एक सुंदर सा भजन भी सुना देती हूँ। और आज का ये भजन है गुरु और चेले का। गुरु अपने चेले से सवाल करता है और चेला अपने गुरु के सभी सवालों के जवाब देता है।
बता दे रे चेले, सुपने का भेद बता दे रे, बता दे रे चेले, सुपने का भेद बता दे रे। मन सुपना आया, सुपने की टेढ़ी माया रे, बता दे चेले, सुपने का भेद बता दे।
रे बता दे तू चेले यो बिना नीर का कुआँ। रे बता दे रे चेले यो बिना नीर का कुआँ। हो ये आँख गुरुजी यो बिना नीर का कुआँ। रे बता दे तू चेले सुपने का भेद बता दे। रे बता दे रे चेले या बिना रूख की छाया। हो यो सुपात्र बेटा या बिना रूख की छाया। रे बता दे रे चेले सुपने का भेद बता दे। रे बता दे रे चेले यो बिना मौत मर जाना। हो या कुपात्र बेटी यो बिना मौत मर जाना। रे बता दे चेले सुपने का भेद बता दे। रे मन सुपना आया सुपने की टेढ़ी माया। रे बता दे चेले सुपने का भेद बता दे। रे बता दे चेले या बिना बर्फ ठंडाई। हो यो प्रेम गुरुजी या बिना बर्फ ठंडाई। रे बता दे रे चेले या बिन मीठे की मिठाई। हो या जीभ गुरुजी बिन मीठे की मिठाई। रे बता दे रे चेले सुपने का भेद बता दे। रे मन सुपना आया सुपने की टेढ़ी माया। रे बता दे तू चेले सुपने का भेद बता दे। रे बता दे रे चेले यो बिना आगे जल जाना।
हो यो क्रोध गुरु जी यो बिना आगे जल जाना। र बता दे र चेले यो बिन पंखा का पंछी। हो यो मन है गुरु जी यो तो बिन पंखा का पंछी। रे मन सुपना आया, सुपने की टेढ़ी माया। रे बता दे र चेले, सुपने का भेद बता दे। रे बता दे र चेले, या हेली ईंट बिना गारिया। हो यो शरीर गुरु जी या हेली ईंट बिना गारिया। रे बता दे ओ चेले यो बिना डार का खंभा। हो यो धर्म गुरु जी यो बिना डार का खंभा। रे बता दे र चेले सुपने का भेद बता दे। रे बता दे र चेले यो बिन दीपक उजियाला। हो यो ज्ञान गुरु जी बिन दीपक उजियाला। रे बता दे र चेले सुपने का भेद बता दे। रे बता दे र चेले या बिना बेल की बेड़ी। हो यो मो ममता स गुरु जी यत बिना बेल की बेड़ी। रे बता दे र चेले सुपने का भेद बता दे। रे मन सुपना आया, सुपने की टेढ़ी माया। रे बता दे र चेले सुपने का भेद बता दे। रे बता दे र चेले मुक्ति की खास दवाई।
रे बता दे रे चेले मुक्ति की खास दवाई। होया भगती गुरु जी मुक्ति की खास दवाई। रे बता दे रे चेले यो ज्ञान कड़े तै ल्याया। रे बता दे रे चेले यो ज्ञान कड़े तै ल्याया। ओ ऋषि मुनिया ने दिया था हृदय के बीच समाया। रे शाबाश ओ चेले तन सुपने का भेद बताया। रे शाबाश ओ चेले तन सुपने का भेद बताया। धन सतगुरु।
तो फ्रेंड्स, आप सबको आज का ये भजन कैसा लगा आप सब मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। और ये भजन थोड़ा सा बड़ा है लेकिन मेरा बहुत फेवरेट है। और भजन पूरा हुआ तब तक मेरे लगभग सब काम कंप्लीट हो गए हैं। मैंने गाजर कस के कुकर में डाल के और इसको रख दिया है। इसमें तीन सीटी लगवा दूँगी और अब मैं रोटी बना के सबको साथ के साथ खिला दूँगी। फिर मैं बाद में हलवा बनाने की तैयारी करूँगी। तो आप सब भी आ जाइए। आज रात के खाने में बहुत ही चटपटी सी चटनी बनाई है, साथ में मक्खन है और गर्मा गर्म रोटी हमारे साथ खा लीजिए। तो अभी खाना बना के खिला देती हूँ। बर्तन वगैरह मैं बाद में साफ़ करूँगी, रोटी बना के खा के पहले हलवा बनाने की तैयारी करूँगी। तो खाना पीना सबका हो गया है, तो चलिए पहले हलवा बनाने की तैयारी कर लेते हैं। गाजर हमारी बिल्कुल पक चुकी हैं, तो अब मैं इनको कढ़ाई में डाल लेती हूँ। और जब हम इस तरह से सीटी लगवा के हलवा बनाते हैं ना, तो एक तो बनता जल्दी है और बहुत ही स्वादिष्ट भी बनता है। तो मैंने इसको जो है कढ़ाई में डाल लिया है और गैस का फुल फ्लेम करके और इसे गैस पे रख दिया है। ये मलाई वाला दूध है, चार किलो मेरे पास दूध आता है, तो उसकी ये दो दिन की मलाई है और लगभग एक किलो इसमें दूध था, तो ये मैंने इसमें डाल दिया है। मलाई से अब क्या होगा कि इसमें दूध हमें कम डालना पड़ेगा। अगर ज़्यादा दूध डाल के और फिर मैं इसको बनाऊंगी तो इसको बनने में और भी ज़्यादा टाइम लगेगा। लेकिन मेरे पास से आठ किलो दूध की मलाई थी और उसमें एक किलो मैंने दूध डाल दिया है और फिर मैं इसको बना रही हूँ। तो ये देखिए क्या है ना, इसका स्वाद भी अच्छा आ जाएगा और ये बन भी जल्दी जाएगा। अब मैं इसको बीच बीच में चलाती रहूँगी और इसमें मैंने डाला है इलायची पाउडर, तीन चार इलायची कूट के और उसका पाउडर बना के इसमें डाल दिया है। इलायची पाउडर से हलवे में स्वाद भी अच्छा आता है और खुशबू भी बढ़िया होती है।
और इसको मैं बीच बीच में चलाती रहूँगी। फिर जैसे रसोई साफ़ करनी है, बर्तन साफ़ करने हैं, ये सब काम मैं बीच बीच में करती रहूँगी तो मेरा काम भी कंप्लीट हो जाएगा और हलवा भी बन जाएगा। ये जब बिल्कुल इसका पानी वगैरह इसके अंदर इसने सोख लिया था, तब मैंने इसमें चीनी डाल दी है, क्योंकि अब चीनी भी पानी छोड़ देगी और इसको लगातार चलाती हुई मैं पका लूँगी। तो ये देखिए, इसका पानी थोड़ा सा ही बचा है, लगभग इसका पानी सारा का सारा इसमें जल चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा सा घी डाल देती हूँ। वैसे तो इसमें मलाई डाली थी तो चिकनाई इसमें काफ़ी है, लेकिन फिर भी स्वाद के लिए इसमें मैं थोड़ा सा घी डाल देती हूँ। और साथ में अब मैं इसमें डालूँगी काजू और बादाम, जिसको मैंने दरदरा सा मिक्सी में पीस लिया है। और ड्राई फ्रूट तो अपने हिसाब से डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो गाजर का हलवा बनके हो गया है तैयार। आप सब भी आइए और गर्मा गर्म गाजर का हलवा खा लीजिए। और सर्दियाँ शुरू हो चुकी हैं। आज मैंने पहली बार इस सर्दी में गाजर का हलवा बनाया है। सर्दियों की तो ये एक बहुत अच्छी डाइट होती है। बच्चों को, बड़ों को, सबको गाजर का हलवा बहुत पसंद होता है। और अभी एक बहन का कमेंट्स था कि आपने गोंद के लड्डू या बेसन के लड्डू नहीं बनाए हैं, तो क्या है कि अभी किसी का मन नहीं है, सब मना कर रहे हैं। अगर किसी की इच्छा हुई तो मैं ज़रूर बनाऊंगी। तो आइए और गाजर का हलवा खा लीजिए। आज की इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे, बाय बाय। आप सब खुश रहिए और अपना अपना ध्यान रखिए।